दोस्तों अगर आप भी अपने YouTube चैनल पर ग्रीन स्क्रीन वीडियोस को बना कर अपलोड करते हो तो हो जाओ साउधान क्योंकि यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन चैनल डी मोनटाइस हो रहे हैं आज मैं आपको जो चैनल दिखाने वाला हूँ यह चैनल यहाँ पर जो है ग्रीन स्क्रीन वीडियोस को बना कर अपलोड करता था इनका चैनल मोनटाइस भी था और यहाँ पर इनकी फर्स्ट पेमेंट भी आने वाली थी यही मैंने इनकी फर्स्ट पेमेंट आने वाली थी बट यूटूब ने इनके चैनल को यहाँ पर demonetize कर दिया, इनकी first payment भी यहाँ पर काट ली और इनके चैनल पर reuse content की जो problem है वो भी यहाँ पर आ गई है, अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कुछ क्यों हुआ, क्योंकि इन्हों ने यहाँ पर green screen वीडियो को बना गलती की, जिसकी वाज़े से इनका चैनल monetize था, वो यहाँ पर demonetize हो गया, और आप भी अगर green screen वीडियो को बनाते हो, तो यह तीन गलतिया मत करना जो कि इन्हों ने किया, और इनका चैनल आप यहाँ पर देख सकते हो, demonetize हो गया, first payment भी यहाँ पर नहीं आई है, अब य यहाँ पर half knowledge होती है, पूरी knowledge नहीं होती है, और यहाँ पर आप जो है किसी भी तरीके से यहाँ पर काम करने लगते हो, जिसकी वाज़े से आगे चलके आपको इसी तरीके की दिक्कत उठानी परती है, और आपका जो channel है, वो monetization में reject हो जाता है, आपके channel पर reuse content, repetitive content की जो problem ह वो यहाँ पर आजाती है, अब यहाँ पर आपको अगर अपने green screen channel को monetize कराना है, तो इस video को end तक देख लेना बाकी आपकी मर्जी, ठीक है, बड़ यहाँ पर video start करने से पहले video में एकी request करता हो कि video को like कर दीजेगा, channel को subscribe कर दीजेगा, और हाँ आपका green screen channel है, तो यहाँ क पर upload कर चुके है, बड़ यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊ, तो यह अपने channel पर green screen short videos को बनाते थे, इस तरीके से, और इनके channel पर earning भी हो रहे थी, बड़ जैसे इस मेने payment आने वाले थी, इनका जो channel है, वो demonetize कर दिया गया, और यहाँ पर इनके channel पर reuse content की जो problem है, वो 3 गलती कौन से की, जिसके वाज़े से, इनके channel पर यह सब कुछ हुआ, चलो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, अब यहाँ पर मैं इनकी एक video पर click करता हूँ, और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, कि इन्होंने सबसे पहली गलती कौन से की है, तो यहाँ पर आप द जो रिमिक्स करते हो, green screen videos को बनाते हो, तो आपकी जो वीडियो है, जिस पर आप जो है green screen video बना रहे हो, उस पर 20-30% पार आपका green screen video है, वो यहाँ पर दिखना चाहिए, इनका वीडियो देख सकते हो, कितना सा छोटा पार यहाँ पर इन्हों ने अपनी वीडियो में पर जो है टाइटल के जश्ट पीछे इनों ने डाल दिया है आपको मैंने बोला था कि आपको जो है कुछ इस तरीके से साइड में या फिर आप कहीं पर भी बना सकते हो बड़ यहाँ पर आपकी जो वीडियो है वो यहाँ पर 20-30% यहाँ पर शो होनी चाहिए यहाँ पर जो अब इस तरीके से ग्रीन स्क्रीन वीजे ओपना डेते हो यहाँ पर अपर छोटा सा ग्रीन स्क्रीन वीजे लगा देते हो उपर लगा देते हो, कहीं पर भी लगा देते हो, छोटा सा green screen video लगा देते हो, तो आपके channel पर आगे चलके reuse content की problem 101% आएगी और आपका channel monetization में reject हो जाएगा, चाहे आप यहाँ पर views को complete कर लो, चाहे आप कुछ भी कर लो यहाँ पर, तो आपको यह गलती नहीं करने है, तो य यहाँ पर बात कर लेते हैं, कि दुसरी गलती इन्होंने अपने channel पर कौन सी की, ठीकिए इनकी जितनी भी वीडियो से, ठीकिए एक बात आपको बता देना चाहूँगा, कि जब भी आप अपने YouTube channel को monetization के लिए भेजते हो, तो YouTube जो है आपकी most popular videos को चेक करता है, यहाँ पर voice over नहीं किया है अपनी video में, ठीकिए इन्होंने अपनी green screen videos को बना दिया, यहाँ पर सही तरीके से नहीं बनाया, बड़ यहाँ पर voice over भी इन्होंने अपनी green screen videos में नहीं किया है, अगर आप अपनी green screen videos में सही तरीके से यहाँ पर green screen video बना लेते हो, बड़ voice over नहीं करते हो तो फिर भी आपके चनल पर reuse content की problem आ जाएगी और यहाँ पर आपका चनल monetization में reject कर दिया जाएगा तो आपको यहाँ पर अपनी वीडियो को green screen वीडियो को बनाते समय यहाँ पर voice over करना है यहाँ पर compulsory है अगर आप voice over नहीं करोगे तो आपका चनल यहाँ पर monetization में reject कर दिया जाएगा इन्होंने अपनी काफी सारी वीडियो में यहाँ पर voice over भी नहीं किया है तो इनका चनल यहाँ पर monetization में reject कर दिया गया अब बात करते हैं यहाँ पर तीसरी गलती की जो कि इन्होंने अपने चनल पर की है आप भी यह गलती यहाँ पर सेम मत धोराना ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हो कि इनकी जितनी भी वीडियो से इन्होंने सेम सेम वीडियो पर हर बार green screen वीडियो को बनाया है यहाँ पर आप देख सकते हो पहली वीडियो दूसरी वीडियो तिसरी वीडियो जितनी भी वीडियो इनकी viral हुई है इन्होंने same same वीडियो पर यहाँ पर green screen वीडियो को बनाया है जिसकी वज़े से इनका चैनल जो है यहाँ पर reuse content में आ गया और आपकी चैनल पर repetitive content की जो problem ह वो भी यहाँ पर आ सकती है तो आपको कभी भी यहाँ पर same same वीडियो में हर बार यहाँ ग्रीन स्क्रीन वीडियो को नहीं बनाना है यहाँ पर इन्होंने लगबख सारी वीडियो में अपने यहाँ पर same वीडियो पर green screen वीडियो को बनाया है जिसकी वैसे इनका जो चैनल वो यहाँ पर demonetize हो गया है मुझे पता है कि आपके चैनल पर कोई भी एक वीडियो यहाँ पर viral होती है अगर आप जो है दूसरी बार यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन वीडियो बनाओगे तो आपकी वो वीडियो भी यहाँ पर viral हो जाएगी घ्रीन स्क्रीन वीडियो को बना सकते हैं में यहाँ पर आगे चैनल भी ढावे बिया और पर इनकी काट लिग है लेहाँ पर आचटी यह 2 उक्त आपकात बात करते हैंै है सही तरीका क्या है green screen video's को बनाने का जिससे कि हमारा जो channel है वो यहाँ पर monetized हो जाए है यहाँ अब मैं daowania channel पर हिआ यहाँ पर चलके दिखा दीता हूँ यह अब यहाँ पर सही तरीके सा green screen videos को बना रहे है हूँ इनकी मैं एक वीडियो को यहाँ पर प्ले करके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेम वही वीडियो इन्हों ने ले लिए जो इन्हों ने पहले अपने वीडियो में यूज किया है same video इन्हों ने ले लिए है ठीकिए यहाँ पर आप देख सकते हो इनको पता था कि इस video पर में बनाओंगा तो फिर से मुझे यहाँ पर views आएंगे बट यहाँ पर मैं आपको बता रहूँ कि सही तरीका क्या है तो यहाँ पर आप देख सकते हो इन्हों ने जो अपनी यहाँ पर green screen वीडियो को इस पर लगाया हुआ है यह एकदम right यहाँ पर form है यहाँ पर right तरीके से यहाँ पर लगाया हुआ है कम से कम 20-30% पार्ट इनका जो है इस वाली वीडियो में दिख रहा है ठीक है आप इनके चैनल पर जाके चेक कर सकते हो कि किस तरीके से इन्हों ने green screen वीडियो को बनाया है यह एकदम right तरीका है और यहाँ पर अगर बात करें तो इन्हों ने जो है voice over भी किया है इस वीडियो में अगर यह ऐसी ही वीडियो अपने सब बनाते तो इनका जो चैनल है वो यहाँ पर आप देख सकते हो इनका जो image है इनकी जो green screen वीडियो है वो comment के ऊपर तक यहाँ पर दिखाई दे रही है और पीछे जो है यहाँ पर green screen वीडियो है ठीक है मतलब जो original वीडियो है उसके उपर green screen वीडियो कितने अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे रही है और इनका voice over भी आप जाके इनके चैनल पर चेक कर लेना, उन्होंने वाइस ओवर भी बड़े अच्छे तरीके से किया है, अगर ये इसी तरीके से वीडियोस को बनाते रहें, तो इनका चैनल मॉनटाइस भी हो जाएगा और ये अर्निंग भी करने लगेंगे, ठीके तो आपको इसी तरीके स देख के चले जाते हैं, पूरी वीडियो को नहीं देखते हैं, तो आप से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप कोई भी चैनल बनाओ, तो पूरी जानकारी लो, पूरी वीडियो को देखो, उसके बाद यहाँ पर चैनल को बनाया करो, ठीक है? अगर आपको यहाँ पर ग केमेंट सेक्षिन बता देना बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वुडियो में